सुल्तानपुर में पुलिस भले ही कानून व्यवस्था जो चुस्त दुरुस्त करने के लाखे दावे करे, लेकिन हकीकत में ये दावे पूरी तरह खोखले हैं। आम जन की बात छोड़िए, यहाँ खास भी सुरक्षित नहीं है। हाल ही में सुल्तानपुर काम लगा पाने में नाकाम है। पुलिस एक गुडवर्क कर अपनी पीठ थपथपाती है तो चोर कई अन्य घटनाओं को अंजाम देकर उन्हें चुनौती देते फिर रहे हैं। ऐसा ही एक मामला बीती रात देखने को मिला। जगह एक खबर के पत्रकार के घर चोरों ने बड़ी चोरी की वारदात को अंजाम दे डाला। नकदी जेवरात की बात छोड़िए, चोरों ने कीमती सामान सहित घर के बर्तन भी नहीं छोड़े। बहरहाल हर बार की तरह सूचना पर पुलिस पहुंची और जल्द ही खुलासे का दावा कर रही है। दरअसल ये मामला जयसिंहपुर कोतवाली के सेवतरी गांव का। इस गांव के रहने वाले भूपेंद्र सिंह एक खबर में संवाददाता हैं। बीती रात इनके घर में इनके पिता देवेंद्र सिंह घर में अकेले थे। रात 11 बजे देवेंद्र सो गए और सुबह पड़ोस की महिला ने इन्हें जानकारी दी कि घर के पीछे की खिड़की टूटी है, बक्से खुले हैं। आनन फानन देवेंद्र जब बाहर निकले तो इन्हें घर में चोरी की जानकारी लगी। चोर घर के पीछे लगी लोहे की ग्रिल काट कर अंदर दाखिल हुए और दोनों बहुओं का करीब सत्रह लाख का जेवर ले उड़े। इसके साथ घर में रखी पचास हजार की नकदी और कीमती सामान सहित घर के बर्तन पर भी चोरों ने हाथ साफ कर दिया। बहरहाल चोरी की जानकारी जंगल में आग की तरह फैल गई। सूचना पर हकीकत में आई पुलिस मामले की पड़ताल में लग गई और मुकदमा दर्ज कर जल्द ही खुलासे के दावे कर रही है।
मैं रात में सोया था ग्यारह बजे। इसके बाद हमको कुछ मालूम नहीं। सुबह दो बजे उठा, दो बार पेशाब करने, सुबह पाँच, साढ़े पाँच बजे उठा पेशाब करने। पेशाब करके मैं बाहर कोठरी में सो गया, फिर लेट गया। उसके बाद सुबह में एक औरत आई तो बताया उसने तो देखा बक्सा बाहर दरवाजे पर पीछे फेंका हुआ है सब तोड़, ताला तोड़कर। खिड़की खिड़की का ग्रिल पीछे से काट के चोर अंदर घुसे, फिर खिड़की खोल के, खिड़की का दरवाज़ा खोल दिए, सब अंदर घुस के अपना गोदरेज का कपाट था दो, वो उस, उसमें लाकर में जेवर दोनों कपाटों में रखा था बहुओं का। और इस
कितना एक जेवर गया है और कितनी नकदी गई है?
जेवर बारह लाख का छोटी बहू का है, पाँच लाख का बड़ी बहू का, पचास हज़ार नगद बाहर दरवाजे के अंदर कोठरी में रखा था, वो बक्सा ले आके बाहर तोड़ के फेंके, उसमें पचास हज़ार रुपया नगद कैश रखा था।
नक।
सब पड़े हैं इधर उधर तितर बितर, सब कपड़े लत्ते इधर उधर फेंके फाके हैं।
नाम चाचा? अपना नाम?
नाम देवेंद्र कुमार सिंह, सेवतरी।
KhabarBharatvarsh के लिए सुल्तानपुर यूपी से राज जायसवाल की रिपोर्ट।
अपने शहर, अपने प्रदेश की ताजा खबरों के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि खबर हमारी, फैसला जनतंत्र का।